चलते चलते हँसते गाते यूँ कटे safar zindagi ka, safar zindagi ka.
नमस्कार। safar zindagi ka hai शो में मैं आप सभी का फिर से स्वागत करती हूँ। आज हमारे स्टूडियो में श्री vishva mitra dadhich पधारे हैं, जो कि एक राष्ट्रीय स्तर के कवि होने के साथ-साथ एक सुरीले गायक भी हैं। कई बार लाल किले से इनकी कविताओं की गूंज हम सब तक पहुंची है। आइए हम आपकी मुलाकात करवाते हैं श्री vishva mitra dadhich साहब से। सर नमस्कार।
नमस्कार जी।
सर, कविता का ये सफ़र आपने कब और कैसे शुरू किया?
दो तीन मेरे मित्र थे, मुकुटमणि राज था और धन्नालाल सुमन था भाई। तो उस दौरान के अंदर उस धन्नालाल सुमन ने कहा, यार आप जो गाते हो ये गीत किसके हैं? मैंने कहा ये तो मेरे लिखे हो भाई, मैं लिखता हूँ, मैं गाता हूँ। तो कि यार आपके तो लोकगीत जो आप तो जो लिखे हुए हैं ना, ये तो आप kavi sammelan में बड़े जोरदार चलेंगे आपके।
जी।
और आप तो वो तब तक मैं kavi sammelan की परिपाटी से मैं नहीं समझता था कि यार पता नहीं कोई स्पेशल बात होती होगी kavi sammelan जाने से और अपना संगीत छूट जाए यार, रास्ते चलते और नई चीज़ में। उन्होंने कहा नहीं बस तुम्हें कुछ निकाले, साजबाज नहीं बजेंगे, बाकी तुम्हें खड़ा होकर वही काम करना है। तो मैंने कहा ठीक है। तो पहला kavi sammelan मैंने स्टेशन पे किया मेरी लाइफ का।
जी।
हालांकि इसके पहले, लेकिन वो kavi sammelan नहीं मानता। जयपुर में भी मैंने बंकट बिहारी पागल के एक अध्यक्षता में बच्चा था, तब मैंने एक kavita सुनाई थी, लेकिन वो किसी दूसरी की थी।
जी।
यहाँ से मैंने शुरू किया और वो काल था करीबन नब्बे तक,
जी।
अस्सी पचासी, हाँ एटी नाइन एटी एट की बात है ये, जब मैं पहला kavi sammelan मैंने किया। और उस kavi sammelan में इतनी ख्याति दी साहब कि लोगों के बुलावे आने लगे और बुलावे ऐसे आए कि पूरा देश ही नाप लिया। तो कुछ ईश्वर की कृपा रही सुषमा जी की यात्रा अच्छी चली।
काव्य पाठ के इस सफ़र में आपने कहाँ-कहाँ की यात्राएं की?
सुषमा जी देखिए, दरअसल क्या है कि मैंने यात्रा, काव्य यात्रा कोटा से शुरू की, उसके बाद पूरा मध्य प्रदेश किया, पूरा मध्य प्रदेश में मैंने kavi sammelan किए, बहुत kavi sammelan किए। उसके बाद में फिर देश घूमा, बेंगलोर में आठ बार हो आया, मद्रास में नौ दस बार हो आया, बॉम्बे के अंदर तो मेरे हर महीने में एक kavi sammelan आठ साल तक रहे।
अच्छा, काव्य पाठ में आपको यहाँ यहाँ भी जाने का मौका मिला।
इस महीने में नहीं हुआ तो अगले महीने में दो हो गए, तीन महीने तक नहीं हुआ तो फिर ये लगातार तीन हो गए। तो ऐसे करके एवरेज में इस प्रकार से रहा।
एक अच्छे कवि होने के साथ संगीत से भी आपका जुड़ाव रहा, तो इसकी प्रेरणा आपको कैसे मिली?
सबसे बड़ी बात हुई कि मैं पता नहीं क्यों, हालांकि हमारे घर में कोई गाने बजाने वाला कोई ऐसा नहीं था, हमारे तो विद्या के आयुर्वेद आचार्य थे, विद्वान थे, मंत्र शास्त्र के ज्ञाता, परिवार में ऐसे कुछ लोग शुरू से रहे। लेकिन मेरे ताऊ जी के संस्कार थे जो यहाँ प्रधान चिकित्सक थे अपने, और आयुर्वेद के प्रकार विद्वानों में उनकी गिनती आती थी। वो कवि भी थे, उनकी किताबें भी थी। तो मेरा उनके साथ रहने से मेरा ये संस्कार आया संगीत का भी और साहित्य का भी। जब मैं जयपुर पढ़ता था तो उस ज़माने में जब मैं आठवीं क्लास में था तब जयपुर डिस्ट्रिक्ट का मैंने संगीत का प्रथम श्रेणी में आया था उस ज़माने में।
जी।
तो ये बात कम से कम आप देख लो करीबन पचास साठ पुरानी, पचास साल पुरानी बात तो ऐसी। तब मेरी वहाँ शिक्षा अधिकारी ने बड़ी मजाक ढंग से कहा था कि यार तुम तो vishva mitra हो और सारे के सारे मित्र है बेटा तू तो। तो ऐसे ढंग से उन्होंने बड़े मीठे ढंग से, लेकिन वो ज़माना जयपुर में डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जीतना, शुरू से बचपन में रहना, आते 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 संगीत के धारा बही और संगीत में मैंने बहुत सारा काम किया, जो कोटा तो पूरा राजस्थान जानता ही है। मेरी पच्चीस तो ऑडियो कैसेट बन चुकी थी और एक ईपी मेरी चार गीतों की इंडियन रिकॉर्डिंग कंपनी ने जो कलकत्ता की थी, एच एम वी के बराबर उस समय था उसका काम, तो उन्होंने मेरी चार गीतों का उस ज़माने में उन्नीस सौ सतहत्तर में ये मेरा ईपी निकला था, जो पूरे राजस्थान में खूब गूंजा होगा।
सर, वैसे तो आपने बहुत सी रचनाएं लिखी हैं, लेकिन राजस्थानी कविताओं में भी आपने महारत हासिल की है, तो आप हमारे दर्शकों को कोई राजस्थानी kavita सुनाइए।
पति से शिकायत है नायिका की कि कम से कम तीज पे तो गुस्सा मत करो, हमारा तो ये कि दो चार दिन आते जो उसको तो कम से कम बख्शो। तो ये एक शिकायत राजस्थानी में।
जी।
झरमिला मौसम को कोई गीत सुनाओ सा, आज सावणी तीज खीज मत खाओ सा। आज झिरमिला मौसम को कोई गीत सुनाओ सा, आज सावणी तीज चीज मत, क्योंकि वाई ओढ़ी ओढ़नी जो थाके मन भाई सा, सांगानेरी पोमचा के मगजी लगाई सा, वाई ओढ़ी ओढ़नी जो थाके मन भाई सा, सांगानेरी पोमचा के मगजी लगाई सा, हाथा माई लाचणी लो मेहंदी रचाई सा, हाथा माई राचणी लो मेहंदी रचाई सा, थाके बिन फीकी लागे सारी चतुराई सा, थाके बिन फीकी लागे सारी चतुराई सा। तो गीता का बोपारी, अज गीता का बोपारी कोई रीत सुझाओ सा, आज सावणी तीज चीज मत खाओ। और बात देखिए, हे अंबर में बिजली चमके बादल यो गरणावे सा, अंबर में बिजली चमके बादल यो गरणावे सा, सर सर करती पवन बहे जी जियो घबरावे सा, सर सर पड़ती पवन बहे जी जियो घबरावे सा, ताना मारे बाली अर नथ इतरावे सा, ताना मारे बाली अर नथ इतरावे सा, झांझरिया झनकारा मारे चूड़िया खन कावे सा, झांझरिया झनकारा मारे चूड़िया खन कावे सा। तो घड़ी बड़ी मनमोल जियो, घड़ी बड़ी अनमोल मत मनुहार कराओ सा, आज सावणी तीज चीज मत खाओ सा। ए झिरमिला मौसम को कोई गीत सुनाओ सा, आज सावणी तीज चीज। और अंतिम छंद बात देखिए, ननद की शिकायत किस प्रकार से, कि ननदल बाई करे मसकरी नीठ समझाई सा, बातां की डोलिया सीमा पार कर जाना, कि बातां की डोलिया डाक जी लाज सु लजाई सा, ननदल बाई करे मसकरी नीठ समझाई सा, बातां की डोलिया डाक जी लाज सु लजाई सा, बातां की डोलिया डाक जी लाज सु लजाई सा, पर बाई सा ने धीरा सुई कान बतलाई सा, बाई सा ने धीरा सुया बात बतलाई सा, सावण सुहावणो झूलन ऋतु आई सा, सावण सुहावणो झूलन ऋतु आई सा। तो था के खातिर शिकायत कि था के खातिर चांद पूजती, अज था के खातिर चांद पूजती, मत इतराओ सा, आज सावणी तीज चीज मत खाओ सा। ए झिरमिला मौसम को तो कोई गीत सुनाओ सा, आज सावणी तीज चीज मत खाओ। ये मेरी किताब है अणबोलिया गीत।
क्या बात है सर।
खबर है फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया में आतंकवाद, कश्मीर में आतंकवाद, हर पूरे विश्व में आतंकवाद, बीमारी के साथ एक बहुत बड़ी बीमारी ये भी है आतंकवाद की, और जिससे अभी तक भी हम मुक्त नहीं हो पा रहे हैं, पूरा विश्व मुक्त नहीं। ये अलग तरह की कौम है जो पूरे विश्व के मानवता को निगल जाना चाहती है। इसी बात को लेकर के मैंने एक गीत लिखा है दोस्तों। मैं बिगर गाए सुनाता हूँ, गाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन बिगर गाए इसको सुनाता हूँ कि काले बादल छटे नहीं हैं। मनोज भाई, काले बादल छटे नहीं हैं, मंसूबे अभी मिटे नहीं हैं। काले बादल छटे नहीं हैं, मंसूबे अभी मिटे नहीं हैं। अब दुनिया ने जाना हमको, काल के पन्ने फटे नहीं हैं। अब दुनिया ने जाना हमको, काल के पन्ने फटे नहीं हैं। आशा की फिर हवा चली है, दहशत फिर से हारी है। आज़ादी तो मिल गई यारों, पर अभी लड़ाई जारी है। आज़ादी तो मिल गई यारों, अभी लड़ाई ख़त्म नहीं हुई है। आज़ादी तो मिल गई यारों, पर अभी लड़ाई जारी है, क्योंकि जिसने सारी सुविधा भोगी, राजनीतिक तंत्र की व्यवस्थाओं के प्रति है छंद कि जिसने सारी सुविधा भोगी उसी का वंश बड़ा है जी। राजनीति के पोषण से बस सीढ़ी वही चढ़ा है जी। और भोले भाले लोग राह पर, भोले भाले लोग यहाँ पर केवल कुचले जाते हैं। सच्चाई की गाथा गाना केवल तोथी बातें हैं। नहीं सुबह की भोर किरण से रात हमेशा हारी है। आज़ादी तो मिल गई यारों, पर अभी लड़ाई जारी है। और इंटरनेशनल व्यवस्था के ऊपर इस दहशत की कहना चाहिए, आंगन आंगन बदला सा है चौखट की नादानी से। गंभीर बात है, जो लोग बुद्धिजीवी हैं वो समझेंगे इस बात को कि आंगन आंगन बदला सा है चौखट की नादानी से, कोई कब तक बचा रहेगा मौसम की मनमानी से। युग युग के संकल्प हमारा, युग युग से संकल्प हमारा, जीने दो और जियो तुम। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया। हमारा एक नारा है विश्व के कल्याण के लिए। तो हमारे भी एक युग युग से संकल्प हमारा, जीने दो और जियो तुम। ये धरती तो सबकी माँ है, प्रेम का अमृत पियो तुम। ये धरती तो सबकी माँ है, प्रेम का अमृत पियो तुम। पर धीरज को कमजोरी समझा, गलती यही तुम्हारी है। आज़ादी तो मिल गई यारो, अभी लड़ाई जारी है।
आपके गीतों ने मन मोह लिया, बहुत ही आनंदित कर दिया। सर, एक ढाई कड़ी पुस्तक आपने लिखी है, तो इसकी जानकारी आप हमारे दर्शकों को दें।
ढाई कड़ी एक ऐसी विधा है हमारे यहाँ हाड़ौती में जो पूरे देश में नहीं बोली जाती है। ढाई कड़ी में रामायण होती है अपने यहाँ, रामलीला होती है, और ढाई कड़ी के अंदर वो विधा है, उसमें दो सीधी लाइनें होती है, एक आधी लाइन होती है, उसको ढाई बोलते हैं, दो पूरी। लेकिन ये विधा तो हमारे कवि समूह में भी लोग गाते, जिसको कहते हैं दुमदार दोहे।
तो दुमदार दोहे में भी ढाई होता है, क्योंकि दुमदार दोहे में दो पूरी लाइन बोलेंगे आधी, इसका मतलब वो दुम, वो दुम की तरह, पूंछ की तरह कहलाती है। तो हमारे कवि लोग जो मंचों पे बोलते हैं दुमदार दोहों का प्रयोग होता है। लेकिन ढाई कड़ी की विसात में मैं आपको इसलिए बताना चाहता हूँ कि आपने एक प्रसंग दे दिया है ये, और विषय की बात है कि ढाई कड़ी में एक बात यह है कि इसमें और विधा में तो लास्ट में पूंछ होती है, इसमें एक लाइन पूरी आएगी, फिर एक पूंछ आएगी और एक फिर लाइन पूरी आएगी, तो दो लाइनों के बीच में आधी लाइन आती है, तब ढाई कड़ी हमारी होती है। तो ये संगीत की विधा, कंपोजिशन जब विश्व उस समय लोगों ने किया होगा तो शायद किस हिसाब से किया है, ये उनका आज से 200 साल पुरानी बात है। तो उस विधा को लोग जाने, ऐसा नहीं हुआ वो विधा लोप हो जाए, ये समझ करके मैंने उसको विधा को उपन्यास के माध्यम से पब्लिक के सामने लाया।
सर, आप हमारे शो में आए और आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
इस कार्यक्रम का नाम है सफ़र ज़िंदगी का। तो हमारी जो 40 साल की और 50 साल की जो ज़िंदगी का सफ़र है वो मैंने आप तक पहुंचाया है।
जी।
और तमाम लोगों के लिए, और वो सिद्ध लोगों को भी आप बुला रहे हो और प्रसिद्ध लोगों को भी बुला रहे हो, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी को पुनः धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, और आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया।